इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Sri Sri Tattva Body Oil त्वचा के लिए एक कायाकल्प और पौष्टिक अनुभव प्रदान करने के लिए सावधानीपूर्वक मिश्रित प्राकृतिक अर्क का एक सामंजस्यपूर्ण मिश्रण है। इसका शरीर पर ठंडा प्रभाव पड़ता है, शरीर के दर्द से राहत मिलती है और त्वचा में चमक आती है। ये लाजवाब मिश्रण अपने सुगंधित सार के साथ इंद्रियों को सुखदायक बनाते हुए त्वचा को गहराई से मॉइस्चराइज करता है। इस हर्बल तेल से नियमित रूप से अपने शरीर की मालिश करें और अपनी त्वचा को आवश्यक पोषण दें। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, नारिकेला तेला और तिल तेला मिलकर तीव्र जलयोजन प्रदान करते हैं, शुष्कता से लड़ते हैं और त्वचा की प्राकृतिक नमी को बहाल करते हैं। दो, रक्तचंदन, लोध्र और वचा का मिश्रण त्वचा को पोषण और पुनर्जीवित करने के लिए सहक्रियात्मक रूप से काम करता है, एक स्वस्थ चमक को बढ़ावा देता है। तीन, कचूरा और चंदना चिर त्वचा को शांत करने, सूजन को कम करने और शांत प्रभाव प्रदान करने में मदद करते हैं। चार, कस्तूरी ममजल त्वचा की रंगत को निखारता है, सुस्त क्षेत्रों को चमकाता है और अधिक समान रंगत प्रदान करता है। पाँच, सुगंधित आवश्यक तेलों से युक्त ये तेल न केवल त्वचा को लाभ पहुंचाता है बल्कि संवेदी आनंद भी प्रदान करता है। छह, लोध्रा और चंदना में सूजन रोधी गुण होते हैं जो त्वचा की लालिमा और जलन को कम करने में सहायता करते हैं। सात, सामग्री में प्राकृतिक एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो त्वचा को मुक्त कण क्षति से बचाते हैं, इसकी युवा उपस्थिति बनाए रखते हैं। आठ, नियमित उपयोग से त्वचा की बनावट में सुधार, उसे चिकना और अधिक कोमल बनाने में मदद मिलती है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।